नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand cabinet ki baithak, धान खरीद समेत कई प्रस्तावों पर लगेगी मुहर। Jharkhand कैबिनेट की आज बैठक होगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में होने वाली इस बैठक में कैबिनेट के सभी सदस्य मौजूद रहेंगे। इस बैठक में किसानों से जुड़े मुद्दे पर विशेष रूप से विचार किया जाएगा। इसके अलावा और भी कई प्रस्तावों पर चर्चा होगी। बता दें, गुरुवार को होने वाली बैठक में किसानों को राहत कैसे दी जाए, इस पर चर्चा होगी। इस बैठक में धान खरीद को लेकर प्रस्ताव पर बात की जाएगी। इसके अलावा Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र को लेकर भी निर्णय लिया जाएगा। बैठक में इन सब के अलावा राज्य हित के अन्य प्रस्तावों पर भी मुहर लगेगी। बता दें कि इससे पहले हुई कैबिनेट की बैठक में कुल चौंतीस प्रस्तावों पर मुहर लगी थी। चाईबासा में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़, दो जवान घायल। Jharkhand के अति नक्सल प्रभावित चाईबासा में नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ की खबर है। फायरिंग में दो जवानों के घायल होने की सूचना है। कई नक्सलियों को भी गोली लगने की खबर है। बताया जाता है कि चाईबासा के नक्सल प्रभावित क्षेत्र टोटो और गोइलकेरा थाना क्षेत्र में बॉर्डर एरिया में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच फायरिंग जारी है। घायल जवानों को एयरलिफ्ट कर बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर किया गया है। वरीय पुलिस अधिकारी भी मुठभेड़ स्थल पर कैंप कर रहे हैं। बता दें, घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक पीएलजीए सप्ताह की तैयारी कर रहे नक्सली दस्ते को घेर कर जवानों ने फायरिंग शुरू की। अब तक 50 राउंड से अधिक फायरिंग हुई है। फायरिंग में घायल हुए जवानों की स्थिति फिलहाल गंभीर है। घायल जवानों को पहले गोइलकेरा हॉस्पिटल में प्राथमिक उपचार के पश्चात रिम्स रेफर किया गया है। Jharkhand में आज से सुओ मोटो म्यूटेशन प्रणाली होगी लागू। Jharkhand में गुरुवार से सुओ मोटो म्यूटेशन प्रणाली लागू हो जाएगी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन इनका उद्घाटन करेंगे। कार्यक्रम दोपहर दो बजे से Ranchi में होगा। बता दें, यूट्यूब पर भी इसका लाइव प्रसारण होगा। प्रणाली के तहत निबंधन के तत्काल बाद जमीन के दाखिल खारिज की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। पूर्वी सिंहभूम के निबंधन विभाग में भी नई व्यवस्था लागू होने को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। इस संबंध में विभागीय सचिव ने सभी उपायुक्तों को पत्र भेजा है, जिसमें नई प्रक्रिया के बारे में जानकारी दी गई है। Jharkhand सरकार के राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के भू अभिलेखा एवं परिमाप निदेशालय से भेजे गए पत्र में कहा गया है कि भूमि के निबंधन के बाद क्रेता यानी आवेदन को दाखिल खारिज के लिए संबंधित अंचल कार्यालय में अलग से आवेदन नहीं देना पड़ेगा। इसके लिए यह नई व्यवस्था लागू की जा रही है।
Jharkhand के 30 लाख बच्चों को मिलेगा कॉपियाँ। Jharkhand में लगभग 30 लाख स्कूली बच्चों की कॉपी तब बटेगी जब पूरा शैक्षणिक सत्र बीत गया है। बता दें, बच्चे अगली कक्षा में पहुँच गए हैं और वहाँ भी आधा सत्र गुजर गया है। वर्ष 2021-22 के लिए बच्चों को पिछले वर्ष अप्रैल में ही कॉपी मिल जानी चाहिए थी, लेकिन प्रिंटर द्वारा अब कॉपी प्रखंड मुख्यालय पहुंचाई जा रही है। शत प्रतिशत बच्चों तक पहुँचने में इसे अभी एक से दो माह का समय और लग सकता है। ऐसे में वर्तमान शैक्षणिक सत्र भी अपने अंतिम चरण में पहुँच जाएगा। कॉपी वितरण प्रक्रिया पूरी करने में एक शैक्षणिक सत्र से अधिक का समय बीत गया। अब बच्चों को एक साथ दो कक्षाओं की कॉपी दी जाएगी। पूर्व मंत्री समरेश सिंह के निधन पर cm Hemant और बाबूलाल मरांडी ने जताया शोक। Jharkhand के कदावर नेता व बोकारो के पूर्व विधायक समरेश सिंह का गुरुवार को निधन हो गया। उन्होंने सिटी सेंटर स्थित अपने आवास पर सुबह करीब साढ़े छः बजे अंतिम साँसें ली। इनका अंतिम संस्कार शुक्रवार सुबह नौ बजे पैतृक गांव चंदन कियारी में किया जाएगा। राजकीय सम्मान के साथ इन्हें अंतिम विदाई दी जाएगी। बता दें, Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन ने कदावर नेता समरेश सिंह के निधन पर शोक जताते हुए ट्वीट किया है कि उनके निधन की खबर से आहत हूँ, इन्हें राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी जाएगी। वहीं Jharkhand सरकार में पूर्व मंत्री और बोकारो के पूर्व विधायक आदरणीय समरेश सिंह जी के निधन की खबर से आहत हूँ। परमात्मा दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिजनों को दुख की घड़ी सहन करने की शक्ति दे। आदरणीय समरेश जी के पार्थिव शरीर को राजकीय सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी जाए। छह माह तक पानी का शुल्क नहीं दिया तो कटेगा कनेक्शन। छह माह तक वाटर टैक्स का भुगतान नहीं करने पर आपका वाटर कनेक्शन अब काट दिया जाएगा। साथ ही आपसे दोगुना वाटर टैक्स वसूला जाएगा। दोबारा कनेक्शन जोड़ने के लिए आवेदन देने पर आपका पुराना कनेक्शन भी बहाल नहीं किया जाएगा। बता दें, नए सिरे से शुल्क देकर आपको नया कनेक्शन लेना होगा। इस संबंध में बुधवार को अपर नगर आयुक्त कुंवर सिंह पाहन ने आदेश जारी किया है। नगर आयुक्त ने कहा है कि यह देखने को मिल रहा है कि लोग वाटर कनेक्शन तो ले लेते हैं, लेकिन बिल भुगतान को लेकर लोग गंभीर नहीं हैं। 300 ग्रामीणों ने ट्रैक पर उतरकर जाम किया हावड़ा नई दिल्ली का मार्ग। ट्रेन रद्द होने से नाराज प्रधान खंता और आसपास के सैकड़ों गाँव वालों ने गुरुवार को हावड़ा नई दिल्ली रेल मार्ग को घंटे भर जाम रखा। गोमो से आसनसोल जा रही मेमो के आगे लगभग 300 लोग खड़े हो गए और ट्रेन रोक दिया। इस वजह से बारकाकाना आसनसोल पैसेंजर, धनबाद पटना इंटरसिटी और हावड़ा से रांची जाने वाली शताब्दी एक्सप्रेस के पहिए भी थमे रहे।
धनबाद से गया रेल मार्ग के कोडरमा स्टेशन पर चल रहे नॉन इंटरकॉलिंग के कारण पिछले कई दिनों से आसनसोल वाराणसी मेमू एक्सप्रेस रद्द है। गुरुवार को भी ट्रेन रद्द रही। इससे छोटे स्टेशन के यात्रियों को काफ़ी परेशानी हो रही है। प्रधान खंता और आसपास के सैकड़ों गाँव के लोगों को दूसरा विकल्प ढूंढना पड़ रहा है। गाँव के लोग रद्द ट्रेन के बदले दूसरी ट्रेन का ठहराव मांग रहे हैं। Jharkhand के मजदूरों ने कतर में तैयार किए स्टेडियम, लेकिन उन्हें ही हटा दिया काम से। खाड़ी देश कतर में फीफा विश्व कप 2022 की धूम है। दुनिया के सबसे लोकप्रिय खेल के शीर्ष आयोजन की मेजबानी को लेकर कतर की दुनिया भर में चर्चा हो रही है। कतर के खूबसूरत स्टेडियम की चर्चा हो रही है। विदेश से आने वाले मेहमानों के सत्कार के लिए की गई तैयारियों को देखकर सभी दंग है। इन खूबसूरती के पीछे की हकीकत काफ़ी हास्य है। जिन लाखों मजदूरों ने दिन रात मेहनत और लगन से स्टेडियम व अन्य नागरिक सुविधाओं को विश्व स्तरीय बनाया, उनमें से काफ़ी मजदूरों को विश्व कप शुरू होने से पहले ही काम से हटा दिया गया है। इतना ही नहीं, उन्हें संबंधित कंपनी ने चार माह के लिए अपने वतन लौटा दिया है। इनमें भारत के विभिन्न प्रदेशों के डेढ़ लाख से अधिक मजदूर शामिल हैं। इनमें जमशेदपुर के चालीस से अधिक मजदूर भी शामिल हैं। Jharkhand हाई कोर्ट ने जेपीएससी को दिया आदेश। Jharkhand हाई कोर्ट ने राज्य सरकार व Jharkhand लोक सेवा आयोग को 2018 से चल रही एपीपी नियुक्ति प्रक्रिया को पूरी कराने का आदेश दिया है। हाई कोर्ट ने कहा है कि जेपीएससी सारी प्रक्रिया पूरी कर दो माह के अंदर रिजल्ट का प्रकाशन करे। हाई कोर्ट ने राज्य सरकार की अधियाचना वापस लेने संबंधी 13 दिसंबर 2021 के आदेश को रद्द कर दिया है। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस संजय कुमार द्विवेदी की खंडपीठ ने उक्त फैसला सुनाया। पलामू से भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर नारायण यादव गिरफ्तार। Jharkhand के पलामू में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। दरअसल टॉप नक्सलियों में शुमार भाकपा माओवादी के सब जोनल कमांडर नारायण यादव को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस उन्हें लंबे समय से तलाश कर रही थी। इसके लिए पुलिस लगातार कई इलाकों में छापेमारी कर रही थी। आपको बता दें कि Jharkhand और बिहार में उन्होंने कई नक्सली हमले को अंजाम दिया है। पुलिस अब आगे कार्रवाई करने में जुट गई है। जानकारी के अनुसार थाना प्रभारी शेखर कुमार के नेतृत्व में एक टीम गठन कर पलामू के लावादाग इलाके में सर्च अभियान शुरू किया गया। देवघर से रांची व पटना की फ्लाइट सर्विस इसी माह होगी शुरू। दिसंबर माह में किसी भी दिन देवघर एयरपोर्ट से रांची व पटना की फ्लाइट सर्विस शुरू हो जाएगी। डीजीसीए ने इंडिगो एयरलाइंस को शेड्यूल जारी करने की अनुमति दे दी है। डीजीसीए ने पिछले माह ही देवघर से रांची व पटना की फ्लाइट को उड़ान प्रोजेक्ट के तहत शुरू करने के लिए स्टॉल आवंटित कर दिया था। अब इंडिगो अपने स्तर से उड़ान शुरू करने की तैयारी में जुट गई है। इंडिगो रांची व पटना सेवा के लिए दो नई फ्लाइट उतारने की तैयारी में है। इसके कर्मियों की ड्यूटी लगाने के लिए सूची तैयार हो रही है।
साहेबगंज महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की ने की थी आत्महत्या। साहेबगंज महिला थाना की तत्कालीन थाना प्रभारी एसआई रूपा तिर्की मामले में सीबीआई पटना की टीम ने धनबाद सीबीआई कोर्ट को फाइनल रिपोर्ट जमा कर दी है। एजेंसी ने कहा है कि रूपा तिर्की की हत्या नहीं की गई थी, उसने फांसी लगाकर आत्महत्या की थी। जांच एजेंसी ने रिपोर्ट में यह भी कहा कि जांच में यह बात भी साबित नहीं हो सकी है कि उसके बैचमेट एसआई शिव कनौजिया द्वारा शादी का प्रस्ताव ठुकराने से दुखी होकर रूपा तिर्की ने आत्महत्या की। पंकज मिश्रा सीआईपी नशा मुक्ति केंद्र जाने से किया इनकार। साहेबगंज जिले से अवैध खनन और टेंडर मैनेज करने के आरोपी विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा सीआईपी के नशा मुक्ति केंद्र में इलाज नहीं कराना चाहता है। रिम्स मेडिकल बोर्ड की सलाह पर बुधवार को रांची पुलिस रिम्स के पेइंग वार्ड पहुंची और पंकज मिश्रा से सीआईपी स्थित नशा मुक्ति केंद्र चलने को कहा तो उसने जाने से इनकार कर दिया। इधर नशा मुक्ति केंद्र ले जाने के लिए जेल प्रशासन ने रांची पुलिस से सुरक्षा बल भी मांग लिया था। एक चार का बल भी उसे ले जाने के लिए आ गया था, लेकिन काफ़ी प्रयास के बाद भी वह नशा मुक्ति केंद्र नहीं गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.